Hello student, welcome back to my channel study seven point zero पे आपका स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा वीडियो को लाइक कर दें। आप हमारे चैनल के माध्यम से क्लास टेंथ की ऑल सब्जेक्ट की फ्री प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल फ्री, ठीक है। हम आपको अपने चैनल के माध्यम से क्लास टेंथ की ऑल सब्जेक्ट की फ्री प्रिपरेशन कराएंगे। चलिए हम शुरू करते हैं। हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ साइंस का VVI Subjective question जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए हमारा पहला क्वेश्चन है, ऐसे धातु का उदाहरण दीजिए जो, ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है। हमें ऐसे धातु का उदाहरण देना है जो क्या हो, कमरे के ताप पर द्रव हो, ठीक है। वह कौन सा मेटल है जो कमरे के ताप पर द्रव होता है? तो कौन सा मेटल है? तो कमरे के ताप पर पारा जो है वह द्रव होता है, ठीक है। कौन सा धातु द्रव होता है? पारा। पारा क्या होता है? पारा एक धातु है, ठीक है, पारा एक धातु है, लेकिन फिर भी क्या होता है, वह लिक्विड की तरह पाया जाता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, ऊष्मा का सबसे अच्छी चालक होता है, ठीक है, जो ऊष्मा का, ऊष्मा का मतलब आप समझिए विद्युत धारा, विद्युत धारा का जो सबसे अच्छा चालक होता है, जो विद्युत धारा का अच्छा प्रवाह करता है, इसी धातु का हमें नाम लिखना है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए, ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक चांदी और तांबा होता है, ठीक है। विद्युत धारा का सबसे अच्छा प्रवाह करने वाला धातु कौन कौन होते हैं? चांदी और तांबा, ठीक है। दो ऐसे धातु हैं जो क्या करते हैं, ऊष्मा का चालन बहुत ही अच्छी तरह से करते हैं। क्लियर है? चलिए यहाँ पे आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, संयोजकता से आप क्या समझते हैं? संयोजकता क्या होता है? यह क्वेश्चन 2019 में पूछा गया है। संयोजकता से आप क्या समझते हैं? तथा दूसरा, मैग्नीशियम की संयोजकता लिखें, ठीक है। संयोजकता से आप क्या समझते हैं तथा मैग्नीशियम की संयोजकता लिखें। क्लियर है? चलिए इसका आंसर देखते हैं कि संयोजकता क्या कहला, क्या होता है। संयोजकता को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वैलेंसी। किसी तत्व के परमाणु के, ठीक है, किसी तत्व के परमाणु के बाह्यतम सेल, बाह्यतम सेल मतलब सबसे बाहरी वाली कक्ष में, अर्थात संयोजी सेल में वर्तमान इलेक्ट्रॉनों की संख्या संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहलाती है, ठीक है। कहाँ पे? परमाणु की बाह्यतम सेल मतलब परमाणु के सबसे बाहर वाले कक्ष में वर्तमान जो इलेक्ट्रॉन की जो संख्या होती है वह संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहलाती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए लीजिए, जैसे यहाँ पे सोडियम, सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है? दो आठ एक, ठीक है। अब देखिए जब यहाँ से दो आठ एक सोडियम, ठीक है, जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किए तो यहाँ क्या गया? दो आठ एक। अब देखिए इसके सबसे बाहरी वाली कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन। कितने इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन। तो जो सबसे बाहरी वाली कक्ष में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन्हीं को हम लोग संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो इस सोडियम के संयोजकता इलेक्ट्रॉन कितनी हो जाएगी बताइए आप? संयोजकता की, सोडियम की संयोजकता इलेक्ट्रॉन कितनी हो जाएगी? वन। क्यों होगी? क्योंकि इसके सबसे बाहरी वाले कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन है? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन है? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, इसलिए इसकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन कितनी हो जाएगी स्टूडेंट? वन। क्लियर? अब चलिए अब अगला देखते हैं इसका सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन इसका बोल रहा है <coughs> मैग्नीशियम की बाह्य कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन हैं, इसलिए इसकी संयोजकता कितनी होगी? दो होगी। ठीक है, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम एम जी इसका कितना होता है? परमाणु संख्या बारह। जब इसका हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो क्या जाएगा? दो आठ दो। ठीक है, कितना आएगा? दो आठ दो। तो यहाँ से स्टूडेंट आप देख लें कि इसके जो सबसे बाहरी वाली कक्ष है, इस सबसे बाहरी वाली कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो इलेक्ट्रॉन। तो इसकी संयोजकता इलेक्ट्रॉन कितनी हो जाएगी? दो। क्लियर है स्टूडेंट? चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाइए। अगला क्वेश्चन हमारा है, क्या होता है जब धातुएँ जल के साथ अभिक्रिया करती है? ठीक है, जब धातु जल के साथ अभिक्रिया करती है तो क्या होता है? और सेकेंड इसमें हमारा क्वेश्चन है, क्या होता है जब धातुओं का वायु में दहन होता है? ठीक है, जब धातुओं को वायु में दहन किया जाता है तब क्या होता है? तो सबसे फर्स्ट बार हम देखेंगे पहला वाला क्वेश्चन, क्या होता है जब धातुएँ जल के साथ अभिक्रिया करती है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। धातुएँ जो हो, धातुएँ जल के साथ अभिक्रिया कर अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करती है। ठीक है, जब धातु जो है वो जब जल के साथ, ठीक है, धातु जल के साथ, किसके साथ? जल के साथ जब अभिक्रिया करती है तो क्या करती है? अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करती है। सी ए ओ जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया कर बुझे हुए चूने C A O H two का निर्माण करके अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्सर्जित करती है। यह संयोजन अभिक्रिया है। ठीक है, देखिए यहाँ से क्या होता है, सी ए ओ जो है वह जल के साथ तीव्रता से, मतलब बहुत जल्द उसके साथ अभिक्रिया करके हमें क्या देता है, ये बुझा हुआ चूना सी ए ओ एच टू का निर्माण करता है और अधिक मात्रा में उष्मा उत्पन्न कर, करता है। यह संयोजन अभिक्रिया है, ठीक है। यह कौन सा अभिक्रिया है? संयोजन अभिक्रिया। और सेकेंड वाला हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, क्या होता है जब धातुओं का वायु में दहन होता है तब क्या होता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। धातुओं को वायु में जलाने पर वे वियोजित होती है, ठीक है। जब धातु को वायु में जलाया जाता है तो क्या होता है, वे वियोजित होती है। जैसे C A O, C A C O three को जब हम जलाते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है, C A O plus C O two, ठीक है। ये दोनों क्या होते हैं, अलग हो जाते हैं। उष्मा देने पर कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड में वियोजित हो जाती है, ठीक है। जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये दो भागों में बढ़ जाती है, कौन कौन में, कैल्शियम ऑक्साइड में और दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड में, ठीक है। उष्मा में वियोजित हो जाती है, यह प्रमुख वियोजन अभिक्रिया है, ठीक है। आप इस, यदि आप वियोजन अभिक्रिया का परिभाषा लिखते हैं तो आप यहाँ से उसकी एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है स्टूडेंट, बोल रहा है <coughs> एक मिश्र धातु क्या है। मैग्नीशियम नामक मिश्र धातु के अवयवों के नाम लिखिए, इसकी कोई दो उपयोग लिखिए, ठीक है। एक मिश्र धातु क्या है, मैग्नीशियम नामक मिश्र धातु के अवयवों के नाम लिखिए तथा इसके कोई दो उपयोग लिखिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं हम लोग। यह दो या दो से अधिक धातुओं अथवा तथा अधातु का संभागी मिश्रण है, ठीक है। मिश्र धातु क्या है, यह दो या दो से अधिक धातु या अधातु का समांग-, संभागी मिश्रण है। कौन सा मिश्रण है, संभागी मिश्रण है। जैसे एग्जांपल ले लें, जैसे पीतल, तांबा, तांबा तथा जिंक की मि-, मिश्र धातु, ठीक है। पी-, पीतल जो है वह तांबा और जिंक की क्या है, मि-, मिश्र धातु। उस तरह कांसा, तांबा तथा टिन की मिश्र धातु, ठीक है। कांसा जो है वह किससे मिलकर बना होता है, तांबा से मिलकर बना होता है और टिन से मिलकर बना होता है, ठीक है। चलिए आ जाइए यहाँ पे देखते हैं इसका मैग्नीशियम का संगठन कौन कौन से हैं, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम। एल्युमिनियम कितनी है, 95% और मैग्नीशियम कितनी है, 5%, ठीक है। यहाँ से आप देख लें कि एल्युमिनियम इसमें सबसे ज़्यादा है, 95% है और मैग्नीशियम केवल 5% ही है। क्लियर है। अब चलिए इसका यहाँ से और देख लेते हैं, इसका मैग्नीशियम का उपयोग कहाँ होता है, चलिए मैग्नीशियम का उपयोग देखिए, हल्की तथा कठोर होने के कारण यह हवाई जहाज के भाग बनाने में प्रयोग की जाती है, ठीक है। यदि आपसे एक नंबर वाले क्वेश्चन में पूछे कि मैग्नीशियम का यूज कहाँ किया जाता है और ऑप्शन दे दे हवाई जहाज के भाग बनाने में, तो आपको कौन से भाग को टिक मारनी है? हवाई जहाज के भाग बनाने में, ठीक है, मैग्नीशियम का प्रयोग किया जाता है। दूसरा, यह वाहनों तथा तुलाओं के भाग बनाने में काम आती है, ठीक है। मैग्नीशियम जो है यह वाहनों तथा तुलाओं की भाग बनाने में काम आती है। कौन? मैग्नीशियम। क्लियर है स्टूडेंट? चलिए तो स्टूडेंट इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। और तो यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। हम आपको क्लास टेंथ की ऑल सब्जेक्ट की फ्री प्रिपरेशन अपने चैनल के माध्यम से कराते रहेंगे। तो आप हमारे चैनल के माध्यम से V V I objective question, V V I subjective question तथा modal paper, ठीक है, modal paper, अब सभी का प्रिपरेशन हमारे चैनल के माध्यम से कर पाएंगे।